दोस्तों एंड गुड इवनिंग। तो आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और आप सब अपने अपने एग्जाम की तैयारी में लगे होंगे। तो जैसा कि प्यारे दोस्त, पिछली वीडियो जो आपने देखी थी बायोलॉजी का sentup परीक्षा 2023 का, आपने Part नंबर 11 देखा था। Part 11 में हमने ऐसे टोटल 20 प्लस क्वेश्चन ऐसे कवर अप किए थे, Subjective Questions। आज जो हम लोग Part 12 देख रहे हैं, ये Part नंबर 12 है। इसमें भी हम लोग 20 प्लस क्वेश्चंस को ही देखेंगे जो कि सब्जेक्टिव होगा, जो कि आपके 2023 बोर्ड एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। sentup Exam साथ ही साथ 2023 एग्ज़ाम, आप इसको मान के चलो कि कम्प्लीटली ये 2023 के एग्ज़ाम के लिए ही आपको मिलेगा। बहरहाल इसका क्वेश्चन आपको sentup में भी ऐसे मैच कर जाएगा। ये जो टोटल का टोटल जो मैराथन वीडियो था, ये 7 घंटे की ऐसे मैराथन वीडियो थी, जो कि पहले ही आपको ऐसे एक सेट आपको उसका अपलोड किया हुआ है, जो कि आप देख सकते हो। जिन्होंने नहीं देखा है वो जाकर देख लेना। फिलहाल अभी के वीडियो में हम लोग ऐसे कंप्लीट करेंगे 20 प्लस क्वेश्चंस, जो कि 2023 एग्जाम प्लस sentup Exam जो 11 अक्टूबर से आपका स्टार्ट है, उसका आपका कवर अप हो जाएगा। तो ध्यान से वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपका ऐसे कोई भी डाउट ना रहे। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहले क्वेश्चन से ध्यान से देखिएगा। इससे पहले भी जितने सेट्स हैं अगर आपने नहीं देखा है Part नंबर 1 से लेकर 11 तक में, तो आप जो, आप लोग उसको जरूर देख लीजिएगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो सके। चलिए आते हैं आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का वीडियो का जो क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। ध्यान से वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कीजिए, नहीं आए तो डिसलाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
पर वो क्या कहता है, पहला क्वेश्चन कहता है what is biotic component of ecosystem. What is biotic component of ecosystem. आपसे पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि बायोटिक कंपोनेंट, अ, इकोसिस्टम का क्या होता है, ठीक है। तो चलिए आंसर आपके स्क्रीन पर है, वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको ऐसे समझ में आएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो कहता है answer biotic, uh, component of ecosystem is, तो प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, डिकम्पोजर, यही तीन चीज होता है बायोटिक कंपोनेंट ऑफ आपका इकोसिस्टम, ठीक है। आप इसको बायोटिक बेसिक जो आपको बोलना बोल सकते हो। क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ आते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। कहता है what are the testes of human male considered extra abdominal. कौन कौन से टेस्टीज हैं जो कि ह्यूमन मेल में एक्स्ट्रा एब्डोमिनल आपको कंटेन करते हैं, कौन कौन से? तो देखिए human testes lie in scrotum outside the body cavity, ठीक है, जो स्क्रोटम होता है बॉडी कैविटी के वो आपके आउटसाइड पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 आइए, तो, अ, कहता क्या है आपके स्क्रीन पर देखिएगा ध्यान से। डिफाइन ओव्यूलेशन, क्या बोला? Define ovulation, on which day it occur a menstrual cycle. एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ओव्यूलेशन को आपको डिफाइन करना है और कौन से डे में ये ऑकर होता है मेंस्ट्रुअल साइकिल के, ठीक है। चलिए, ovulation is the expansion of ovum from ovary. Ovulation आपका सॉरी एक्सपल्सन है, यानी कि निकलने का, मैंने एक्सपेंशन बोल दिया, expulsion of ovum from ovary, ठीक है। और it takes place on 14 day of menstruation. जब मेंस्ट्रुएशन जो फीमेल्स का स्टार्ट होता है उसके फोर्टीन्थ डे पर ये ऐसे प्लेस ले लेता है, अपना जगह ले लेता है, ताकि ऐसे वो कोई स्पर्म आए तो उसमें ये फ्यूज हो जाए।
Next question number 4, what is difference between spermatogenesis and oogenesis? Spermatogenesis और ओजेनेसिस में क्या डिफरेंस है? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। तो स्पर्मेटोजेनेसिस क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। It gives rise to sperm. देखिए स्पर्मेट, स्पर्मेटोजेनेसिस जो है वो आपको ऐसे स्पर्म को ऐसे क्या करता है, राइज करता है, बढ़ावा देता है। ओजेनेसिस होता है it is polar bodies formed which are not formed during the spermatogenesis. ये आपका पोलर बॉडीज फॉर्म होता है, जब स्पर्मेटोजेनेसिस बनेगा तो ये आपका ऐसे ओजेनेसिस नहीं बनेगा, इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ आते हैं। तो कहता है आपके स्क्रीन पर, name the chemicals released by the acrosome during fertilization. ऐसे केमिकल्स का आपको नाम बताना है, ठीक है, जो कि name the chemicals release by the acrosome, जो कि एक्रोसोम के द्वारा रिलीज किए जाते हैं फर्टिलाइजेशन के समय। तो आंसर क्या है देखते हैं। Aspalathin is secreted by acrosome during fertilization. तो इसको याद रखेंगे अस्पेंट्रोलिसिन, ये आपको ऑब्जेक्टिव में भी पूछता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, तो कहता है differentiate between, uh, trophy, uh, trophectoderm and ectoderm. ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों का। और मैंने आपको बार बार बताया कि किसी भी वीडियोस में, किसी भी चैप्टर में, किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपको ऐसे डिफरेंस पूछ रहा है तो भाई उसको जरूर से जरूर रट्टा मार के जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। तो कहता है ट्रोफियोसेट्रोड्रोम, देखो the it is outer cellular involve of blastocyst where an ectoderm is the outermost cellular type of gastrula. देखिए आपका जो ट्रॉफिस, आपका जो ट्रॉफिसेट्रोड्रोम होता है ये आपका आउटर सेलुलर होता है इन्वेलप, ठीक है, ब्लास्ट सिस्ट का, लेकिन एक्टोडर्म आपका आउटर मोस्ट सेलुलर टाइप होता है गैस्ट्रोला का, ठीक है। तो दोनों का याद रखेंगे, दो नंबर का इसलिए ज्यादा लिखने का जरूरत है नहीं। क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ नेक्स्ट क्या कहता है, हम लोग लास्ट 3 क्वेश्चन और देखेंगे इस वीडियो का, उसके बाद अगले वीडियो में हम लोग ऐसे चलेंगे। Name the hormone secreted by human placenta. Human placenta से जो हार्मोन सेक्रेट होता है उसका नाम बताइए। तो ह्यूमन प्लेसेंटा से आपका oestrogen, H C G, human chorionic और गोनाडोट्रोपिन है से आपका सेक्रेट करता है, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 कहता है व्हाट इज कोलेस्ट्रॉम। कोलेस्ट्रॉम क्या होता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। टेंथ में तो इस पर पूरा 5 नंबर का क्वेश्चन ही आ जाता था। तो कहता है it is the first milk that comes after the mammary glands of the mother just after child birth of 2 to 3 days. ये पहला दूध होता है, पहला जो कि फीमेल के ऐसे चेस्ट से बाहर आता है, कब, जब उसका मैमरी, अ, मैमरी ग्लैंड से बाहर आता है, जब ऐसे बेबी बर्थ होता है ना, प-, 2 से 3 दिन होता है तब ये आता है, तो इसको याद रखेंगे। जिसमें गाय वगैरह में फेंसा उसको नाम दिया जाता है, फेंसा, जो कि पहला दूसरा दिन का काफ़ी ज़्यादा, अ, प्रोटीन से भरा होता है वो। चलिए क्वेश्चन 9 आते हैं, difference between, uh, vasectomy and, uh, tube-, tubectomy. देखो मैंने बार बार बताया है कि कितने भी डिफरेंस हो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और खास करके केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स में मैं डिफरेंस वाले क्वेश्चन ज़्यादा कराने वाला हूँ, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट होता है। आप उठा करके देखोगे ना तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस वाले क्वेश्चन पूछते हैं, इसीलिए। चलिए तो कहता है difference between vasectomy and tube tubectomy. तो वैक्सेटोनॉमी क्या होता है? तो sterilization procedure in the male is called vasectomy. Sterilization procedure जो होता है ना मेल में, उसको हम लोग वैक्सेटोनॉमी कहते हैं। और ट्यूबेक्टोनॉमी होता है sterilization procedure in the female is called tubectomy. ठीक है, आपका ये मेल के लिए और ट्यूबेक्टोनॉमी फीमेल के लिए यूज किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं टेन की तरफ जो कि लास्ट है। Name the devices which are use under the barrier method of contraception. Contraception का बैरियर मेथड के, के तरह यूज करने के लिए कौन कौन से डिवाइस का यूज किया जाता है? तो देखिए आप ऐसे कॉन्डम यूज कर सकते हो, अगर आप मान लीजिए आप नहीं चाहते हो, अ, अ, प्रेगनेंसी तो कॉन्डम यूज करो, ठीक है, कॉन्डम यूज करो, डायफ्राम यूज करो, अ, सर्विक, सर्विका क्लैप यूज करो और वॉल्ट्स यूज करो। ये सारे के सारे आप यूज कर सकते हो आप ऐसे कॉन्ट्रासेप्शन के तौर पर। तो मेरे प्यारे कहता है name any four STDs disease with their causal agents. आपको एसटीडीज डिजीज का आपको कुछ नाम बताना है चार, उसके साथ कैजुअल एजेंट्स भी। तो देखो एक तरफ मैंने लिख दिया है डिजीज, दूसरा उसका एजेंट का नाम लिख दिया है। तो देखिए साइफिल्स एक डिजीज है, ठीक है, जो कि इसका जो एजेंट होता है वो ट्रेपोनोमा पेडियम होता है, पेडिटम। नेक्स्ट एड्स आपका पता ही है कि डिजीज है, इसका जो आपका एजेंट होता है वो होता है एच आई वी। नेक्स्ट जो आपका hepatitis, hepatitis B, hepatitis C जो भी है, तो आपका ये इसका जो वायरस होता है वो है hepatitis B virus, H B V. चलिए क्वेश्चन नंबर, सॉरी इसी का फोर नंबर, तो गोनोरिया, गोनोरिया का होता है नाइसेरिया गोनोरिया, ठीक है। तो ये सारे के सारे मेरे चार डिजीज थे, इस साइड में आपका डिजीज थे और इस एक साइड में आपका क्या था मेरे प्यारे दोस्तों, तो एक साइड में आपका सारा का सारा उसका एजेंट का नाम था। तो चलिए क्वेश्चन में आते हैं हम लोग सेकंड की तरफ। तो कहता क्या है स्क्रीन पर, कंपोनेंट अपॉन जेनेटिक इक्विलिब्रियम। आपको ऐसे कंपोनेंट है ना, सॉरी मैंने कमेंट को कंपोनेंट मैंने पढ़ दिया, कमेंट करना आपको जेनेटिक इक्विलिब्रियम पर आपको बताना है। तो देखिए total genes and their alleles in a population, यानी कि जीन, जीन पूल में जितना भी टोटल एलीज रहेंगे remain constant called genetic equilibrium. Constant रहते हैं तो वो लोग जेनेटिक इक्विलिब्रियम कहलाएंगे। क्वेश्चन नंबर मेरे प्यारे दोस्तों थर्टीन नंबर क्या कहता है, right main points of Lamarckism. आपको ऐसे लमार्किज्म का आपको ऐसे मेन पॉइंट्स लिखना है। तो देखिए आपका तीन यहाँ पर मेन पॉइंट्स है जो कि लिखा हुआ है। तो देखिए पहला स्क्रीन पर है due to internal force living things continuously increase, internal force के कारण जो लिविंग थिंग्स है वो बढ़ता रहेगा। दूसरा effects of environment result new needs that produce new structure. Next है आपका मेरे प्यारे दोस्तों इसी का third point inheritance of acquired characters, जो कैरेक्टर्स होंगे उसका जो व-, वंशज होगा वो आगे बढ़ता रहेगा, उसका एक्वायर्ड करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन मेरे प्यारे दोस्तों क्या कहता है, differentiate between homology and analogy. मेरे प्यारे दोस्तों आप अगर मेरी पिछली वीडियो उठाकर देखो तो उसमें मैंने चार डिफरेंस बताया था और इसमें ये पहला डिफरेंस स्टार्ट हो गया। मैंने आपको बार बार चीख चीख कर कहा है कि आपको डिफरेंस वाले क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से कवर अप करना है, याद रखेंगे डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो difference between homology and analogy, homology and analogy में आपको डिफरेंस बताना है मेरे प्यारे दोस्तों।
तो होमोलॉजी क्या होता है? तो it is the study of entire relationship of homo, homologo, जो होमोलोजुअस स्ट्रक्चर। होमोलोजुअस का इंटायर आपको जो बॉडी का रिलेशनशिप का जो पढ़ाई करोगे उसको होमोलॉजी कहते हैं। एनालॉजी होता है आपका एनालोगस स्ट्रक्चर को इंटायर स्टडी, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। नेम फोर लिविंग फॉसिल्स, आपको चार जिंदे फॉसिल्स का नाम लिखना है। तो लिमुलस आपका, आपका जिंदा फॉसिल में से एक है, लिमुलस, फिर है लेटिमेरिया, फिर है गिंकोगो बिलोबा, फिर साइकस। ये चारों आपके जिंदा फॉसिल्स में से हैं। मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 क्या कहता है? Name two features of Australopithecus, name two features of Australopithecus, Pithecus का आपको ऐसे क्या लिखना है? तो इंपॉर्टेंट फीचर्स लिखना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों देखिए इंपॉर्टेंट फीचर्स में it is about 1.5 metre in height, ये 1.5 मीटर का ऊंचाई होता है, इसका लंबाई होता है। It was with bipedal locomotion, bipedal locomotion के साथ चलता है। ये ओमनीवर्स डाइट, ये, ये क्या करता है, खाना में लेता है, ओमनीवर्स है ये, मांस मछली सब खा लेता है। And erect posture, it had human like teeth and had erect posture, इसका आदमी की तरह दांत होता है और इरेक्ट पोस्चर होता है। तो इसमें हमको याद रखने वाली बात है आपका ऑस्ट्रेलोपिथिकस का ऐसे हमने देखा क्या फीचर्स। चलिए आते हैं मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। तो कहता है comment upon H M S Beagle, H M S Beagle, H M S Beagle पे आपको क्या करना है, कमेंट करना है। तो देखिए इन 1831 जो डार्विन है ना, Darwin got an opportunity to travel on H M S Beagle ship in which Charles Darwin sailed around the world. ठीक है, डार्विन को मिला था मौका 1831 के समय है, अपॉर्चुनिटी मिला था H M S Beagle ship पर क्या करने का, ट्रैवल करने का, जब उस पर ऐसे, अ, आपके चार्ल्स डार्विन ऐसे क्या कर रहे थे, सेल कर रहे थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आते हैं 18 की तरफ। तो कहता है differentiate between convergent and divergent evolution. मैंने आपको बार बार बताया, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट इवोल्यूशन में से, कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट इवोल्यूशन में से क्या। तो चलिए कहता है डाइवर्जेंट इवोल्यूशन क्या होता है, तो development of differentiate functional structure from a common form. देखिए डेवलपमेंट हम लोग कैसा है, तो डिफरेंट फंक्शनल स्ट्रक्चर जो कि कॉमन फॉर्म में से निकलेगा तो वो हम लोग का कहलाएगा डाइवर्जेंट इवोल्यूशन। नेक्स्ट है कन्वर्जेंट इवोल्यूशन क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा, development of similar adaptive functional structure in unrelated group of organism, याद रहेंगे। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग मेरे प्यारे दोस्तों 19 की तरफ। तो क्या कहता है, mention two evidences of organic evolution. आपको दो आपको ऐसे एविडेंस लिखने हैं ऑर्गेनिक एवोल्यूशन के। तो कहता है the evidence of organic evolution comes from the study of homology and analogy of organs and, uh, palaeontology. ठीक है, चलिए क्वेश्चन आते हैं 20 की तरफ मेरे प्यारे दोस्तों। तो 20 नंबर क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा, what is responsible for sex determination in chick sperm और ओवम। चिक स्पर्म और ओवम में सेक्स डिटर्मिनेशन को देखने के लिए किसे हम लोग ऐसे रिस्पॉन्सिबल समझते हैं, तो ovum is responsible for the sex determination in chick because female produces two types of gamete where one male produce same type of sperm. ठीक है, देखिए ओवम का हम ओवम रिस्पॉन्सिबल होता है सेक्स डिटर्मिनेशन का आपके मुर्गा वगैरह में कि वो मुर्गा है कि मुर्गी है।
क्या था, पर फिर भी इसको ही स्टार्ट करते हैं। सिकल सेल अनेमिया क्या होता है, तो आंसर देखिए सिकल सेल अनेमिया क्या होता है। सिकल सेल अनेमिया एक आपका ऑटोसोमल हेरिडिटरी डिसऑर्डर है, एक आपका हेरिडिटरी डिसऑर्डर है, ठीक है, जिसमें कि इरिथ्रोसाइट्स आपका सिकल सेट में बन जाता है ऑक्सीजन की कमी के कारण, ठीक है। तो ये होता है आपका sickle cell anaemia. Next question number 22, what is bioinformatics. एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बायोलॉजी के ट्वेल्थ में जो भी बिहार बोर्ड के स्टूडेंट एग्जाम देंगे, ठीक है। तो हंसते खेलते पढ़ते रहिए। आज है आपका जून 17, तो आपके पास अभी बहुत समय है, पढ़ते चलिए। What is bio informatics, तो बायो इन्फॉर्मेटिक्स क्या होता है देखिए ध्यान से। देखिए जो बार बार जो फॉर्मेट जो चेंज होता है ना, ये मोबाइल है, पीसी वगैरह तो है नहीं, तो दिक्कत होता है, इसके लिए माफ़ी चाहेंगे, दिक्कत होता है तो माफ़ कीजिएगा, थोड़ा सा बस थोड़ा कंटेंट पे पढ़ाई पे ध्यान दे लीजिएगा, और क्या कह सकते हैं। चलिए, कहता है बायो इन्फॉर्मेटिक्स क्या होता है, तो ये एक साइंस है, ऐसा विज्ञान जो कि आपका development and application of computer hardware and software to analysis the hardware and software to analysis. देखिए ये आपका जो बायो इन्फॉर्मेटिक्स है, ये एक तरह का साइंस है, विज्ञान है, जो कि डेवलपमेंट पे, कंप्यूटर के डेवलपमेंट और एप्लीकेशन पे, उसके सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के एनालिसिस, उसके कैसे वो काम करता है, उसको कैसे वो डेवलप करेगा, कैसे उस पर काम करेगा, कैसा उसका फंक्शन होगा, उस चीज़ों को ये बायो इन्फॉर्मेटिक्स कहते हैं। इन्फॉर्मेशन का मतलब ही होता है सारा चीज़ आपको कंप्यूटर से रिलेटेड, तो उसमें बायो लगाया तो हमको पता चला बायो इन्फॉर्मेटिक्स। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। What is repetitive DNA या फिर व्हाट इज डीएनए रिपीटेटिव, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक आपका वीवीआई क्वेश्चन है, आपका ये वीवीआई क्वेश्चन है। तो कहता है डीएनए रिपीटेटिव क्या होता है, तो it is the DNA having multiple copies of identical sequence of nitrogen base. ऐसा डीएनए जिसके पास multiple copies identical sequence of nitrogen base का होता है। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कहता है, explain chiru, explain chiru. Antelope is called chiru, antelope barasingha भी आपका ऐसे एक होता है जो कि आपका चिरू कहलाता है। Next, name for indigenous cow, चार इंडिजीनियस काउ को आपको लिखना है। तो पहला देखिए साहिवाल, रेड सिंधी एंड गिर, काफ़ी बार ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं 26 की तरफ, कहता है what is neurosis, neurosis, what is neurosis, एक इंपॉर्टेंट में से एक है। तो न्यूरोसिस आपका क्या है, तो मेंटल डिजीज है जो कि मालाडेप्टिव स्टेट में पाया जाता है, डिजीज ऑफ मालाडेप्टिव स्टेट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कहता है enumerate the symptoms of syphilis. Syphilis का, साइफिल्स का आपको ऐसे सिम्टम्स बताना है, साइफिल्स का आपको सिम्टम्स। तो देखिए क्या क्या सिम्टम्स है, तो यहाँ पर देख लीजिए दो सिम्टम्स मैंने लिख रखे हैं। कहता है शुरुआत के दौर में initially a red painless ulcer appears at the site of infection, जहाँ इन्फेक्शन होगा आपका, चाहे पेनिस हो जाए, वेजाइना हो जाए, सर्विक्स हो जाए, उस सब जगह पे आपको क्या हो जाएगा, थोड़ा सा
दाने वगैरह का पेनलेस आपका उग जाएगा। नेक्स्ट, उसके बाद आपको फीवर आएगा, lymph node, pink skin all over the body and joint pain. आपका जो स्किन है वो पिंक होने लगेगा और जो आपका घुटना है जहाँ जहाँ आपका जॉइंट है वहाँ पर आपको पेन होने लगेगा। तो ये सारे सिम्टम्स होते हैं साइफिल्स के। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ। तो कहता है what do mean by cellular immunity. Cellular immunity से क्या समझते हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों सेल्यूलर इम्यूनिटी क्या होता है ध्यान से देखिए। The immunity obtain by lymphocyte is called cell immunity. जो लाइम्फोसाइट के द्वारा ऐसे सेल, अ, जो आपका इम्यूनिटी लिया जाता है उसको बोलते हैं सेल इम्यूनिटी। कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ कहता है name for Indian common carp. आपको इंडियन कॉमन कार्प का नाम लिखना है तो पता ही है, रोहू, कतला, मांगुर, अ, कलबस, ठीक है। और ये सारा खाते भी होंगे आप, रोहू, कतला, ये सारे, अ, मांगुर, ये सारे फिश वगैरह खाए होंगे। ये सारे सारे फिश का ही नाम है। कार्प का मतलब फिश है, जैसे कोई कार्प होता है ना ये। चलिए क्वेश्चन आते हैं 31 की तरफ। कहता है name 4 types of silk. चार टाइप्स के आपको सिल्क बताने हैं। तो मालबरी सिल्क, तासर, तासर सिल्क, मूंगा सिल्क, अरंदी सिल्क, ये चार तरह के सिल्क होते हैं। लास्ट क्वेश्चन 32 जो कि इस वीडियो का लास्ट और जो आखिर के जो क्वेश्चन आएंगे वो सेक्शन डी में हम लोग देखेंगे। What is artificial insemination. Artificial insemination क्या होता है? तो ये एक आपका टेक्निक है transfer of semens of male into the reproductive tract of female in in vitro. जो आपका सेरोगेसी का आप सुने होंगे ना, तो जो डॉक्टर वगैरह क्या करती हैं कि मेल का जो सीमेन है, जो स्पर्म है, उसको ऐसे कलेक्ट करके फीमेल के वजाइना में ऐसे उसको डा-, अ, क्या करती है, इंजेक्ट करती है। तो ये आप मूवी में देखी होंगे, देखे होंगे, बहुत सारे मूवी में आजकल बना भी है, वो जो मूवी बना था याद है नहीं मुझे, हाल फिलहाल ही कृति सेनन का था, उसमें भी आप देखे होंगे, वही था सेरोगेसी वाला हाल। तो ये आपका, अ, इंसेमिनेशन कहलाता है, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। तो आशा करते हैं कि ये जो 32 क्वेश्चन, 4 टाइप्स ऑफ सिल्क, चार सिल्क के नाम बताइए। तो देखिए mulberry silk, tasar silk, munga silk, arandi silk, ये सबके सब सिल्कों के नाम आपने सुने होंगे। चलिए क्वेश्चन 32 कहता है व्हाट इज आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। देखिए आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन एक ऐसा टेक्निक है, साइंस का एक ऐसा टेक्निक है जिसमें कि मेल का जो स्पर्म होता है ना, मेल का जो स्पर्म होता है, मेल का जो स्पर्म होता है, इसको फीमेल के वजाइना में, क्या फीमेल के वजाइना में, फीमेल के वजाइना में इंजेक्ट किया जाता है। तो साइंटिस्ट यानी कि डॉक्टर लोग इसको ऐसे करते हैं। अब नेचुरल क्या होता है कि आपका ऐसे मेल और फीमेल जब ऐसे कांटेक्ट में आते हैं तब जाकर के ये काम होता है, लेकिन डॉक्टर लोग जो इसको काम करते हैं, जो कि आप ऐसे सेरोगेसी के नाम सुने होंगे, तो ये उसमें काम आता है, आपका टेक्निक है, ठीक है। तो देखिए इसी चीज़ को यहाँ क्या लिखा हुआ है, it is a technique of transfer semens of male into the reproductive tract of female, जो कि मैंने आपको बता दिया। चलिए question 33, what is inbreeding. Inbreeding क्या है, ये भी एक महत्व क्वेश्चन रखता है, ये भी सॉरी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो it is a process of reproduction among similar animals of species for obtaining pure line. देखिए इनब्रीडिंग वैसा प्रोसेस है जिसमें कि रिप्रोडक्शन हम लोग कराते हैं तो सिमिलर एनिमल्स में, जैसे सिमिलर एनिमल्स में क्या, अब अगर हमको अच्छा बेबी चाहिए तो काव को काव से ही कराएंगे ना, काव को जो उसका मेल, अ, काव होगा उससे करवाएंगे। ऐसा तो नहीं कि काव को हॉर्स से करा सकते हैं ब्रीडिंग, तो ऐसा तो नहीं करा सकते। तो यही चीज़ आपको बताया गया कि सिमिलर के साथ ऐसे आप काम करेंगे तो आपका कहलाएगा इन ब्रीडिंग। चलिए क्वेश्चन 34 की तरफ, what birds are use for poultry farming, कौन से बर्ड्स को यूज किया जाता है पोल्ट्री फार्मिंग के लिए? तो देखिए चिकन, मुर्गी का च-, आपको ऐसे पोल्ट्री फार्मिंग में यूज होता है, स्टर्कीज होता है, डक्स होता है, गीज स्वान्स होता है, ठीक है, उसके बाद फॉल्स होता है, उसके बाद पिजन्स होता है। ये सारे के सारे आपके पोल्ट्री फार्मिंग में यूज़ किए जाने वाले बर्ड्स हैं। क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ कहता है name four carcinogens, name four carcinogens का चार कार्सिनोजेंस का आपको नाम लिखना है। तो देखिए पहला है ए रेडिएशन, क्या है देखिए रेडिएशन। अब रेडिएशन में क्या क्या आता है, तो X ray, UV ray, cosmic ray. चलिए दूसरा देखिए आपका ट्यूमर वायरस, ट्यूमर वायरस और मस्टर्ड गैस। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग 36 की तरफ, कहता है differentiate between population and community, दोनों के बीच में डिफरेंस कीजिए कि पॉपुलेशन क्या है, कम्युनिटी क्या है। तो पॉपुलेशन किसको कहते हैं, ध्यान से देखिए, it is a group of individual of single species found in a area. देखिए पॉपुलेशन उसको बोलेंगे कि, अ, जिसमें कि सिंगल स्पीसीज, मान लीजिए कोई स्कूल है, ठीक है, तो उस स्कूल, वो स्कूल ना सिर्फ और सिर्फ लड़कों का ही है, तो बॉयज़ का है, ठीक है, बॉयज़ कम्युनिटी का है, तो सिंगल एक स्पीसीज का है, तो उसको बोलेंगे पॉपुलेशन वाला, ठीक है। लेकिन वही अगर कोई दूसरा कोई स्कूल है जिसमें कि बॉयज़ भी पढ़ते हैं और गर्ल्स भी, तो वो कम्युनिटी हुआ, ठीक है। उसी तरीके से पॉपुलेशन बोलेगा तो याद रखेंगे कि एक group of individuals of single species found in area और group of different species found in area called as community. कोई दिक्कत, एक कम्युनिटी में अलग-अलग तरह के लोग मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 37 क्या कहता है, ध्यान से देखिए, enumerate any four characteristics of population. चार कैरेक्टरिस्टिक्स बताइए पॉपुलेशन का, चार इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स बताइए पॉपुलेशन का। तो देखिए पॉपुलेशन का चार फीचर्स है, birth rate, death rate, age distribution और चौथा पॉपुलेशन साइज। ये चारों के चारों फीचर्स है आपके पॉपुलेशन के। क्वेश्चन 38 क्या कहता है, डिस्कस अबाउट सार्कोमा। सार्कोमा के बारे में आप बताइए, सार्कोमा क्या होता है, डिस्कस अबाउट सार्कोमा। तो सार्कोमा क्या होता है, तो देखिए ध्यान से, these cancers are located in connective and muscular tissue derive from mesoderm. ये आपका जो कैंसर है ये कनेक्टिव एंड मस्कुलर टिश्यू में कनेक्ट होता है, जो कि मेसोड्रोम से, मेसोडर्म से आपको ये निकलता है। चलिए क्वेश्चन 39 की तरफ आते हैं। Differentiate between, uh, hibernation, hibernation and aestivation, give one example of each. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाइबरनेशन तो बहुत बार पूछता है, तो आपको यहाँ स्क्रीन पर देखिए हाइबरनेशन क्या होता है? It is winter sleep in which animal passes with winter period in dormant condition. देखिए हाइबरनेशन उसको कहते हैं जिसमें कि जो एनिमल्स वगैरह होते हैं वो कुछ फिक्स समय के लिए, खास करके ठंडी में वो सो जाते हैं, जब तक कि ऐसे ठंडी पार ना हो जाए तब तक के लिए ये आपका हाइबरनेशन कहलाता है। नेक्स्ट एस्टिवेशन क्या होता है? तो ये आपका सिमर, समर स्लीप होता है, जो गर्मियों में सो जाते हैं उसको एस्टिवेशन कहते हैं। चलिए
क्या है, ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। कहता है मेरे प्यारे दोस्तों, mention any two adaptation found in organism of desert. दो आप ऐसे एडेप्टेशन बताइए जो कि, जो डेजर्ट में जो भी ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं उसमें ये मिलता है। तो पहला दो चीज़ मैंने आपको बताया था क्या कि, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको करा चुका है। तो देखो डेजर्ट में तो बहुत ज़्यादा ऐसे गर्मी होता है, तो वहाँ पर पानी के कमी से बचने के लिए लोग ऐसे अपना मतलब वहाँ खास करके जो प्लांट्स है वो कोनिकल और स्पाइंस, स्पाइंस मतलब कौन होता है ना, स्पाइंस कांटेदार, अ, वहाँ के पेड़ पौधे ऐसे अपने आप को डेवलप कर रहे हैं ताकि उनका जो रेस्पिरेशन, उनका जो, अ, प-, प्लांट, अ, पानी का जो लॉस है वो कम हो। तो देखो कहता है devices develop to reduce water loss, ऐसा डिवाइस वहाँ पर यूज़ कर रहे हैं जिससे कि कम वाटर लॉस हो, so that leaves modified into spines, इसीलिए वो लोग वहाँ पर स्पाइंस की तरह बनते हैं, स्टीम बिकम्स सकलेंट, ठीक है, कम से कम वहाँ का पानी वो रिलीज करे। दूसरा पॉइंट, वहाँ पर वो लोग जो है C four photosynthesis mechanism develop कर चुके हैं जिससे कि उन्हें कम पानी में अपना खाना बनाने में आसानी हो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4।